नमस्कार साथियों, इस समय आप अपनी स्क्रीन पर कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी जिला छिंदवाड़ा का एक काफी महत्वपूर्ण आदेश देख रहे हैं, जो कि 21 अगस्त 2024 को समस्त विकासखंड शिक्षा अधिकारी, संकुल प्राचार्य, विकासखंड स्रोत समन्वयक छिंदवाड़ा के लिए जारी किया गया है। साथ ही साथ समस्त प्रधान पाठक, शिक्षक, कर्मचारी, शासकीय विद्यालय जिला छिंदवाड़ा के लिए भी ये महत्वपूर्ण आदेश जारी किया गया है। इसका विषय यदि आप देखेंगे, जिले में स्कूल शिक्षा विभाग अंतर्गत कार्यरत शासकीय अमले के पदस्थापना स्थल में मुख्यालय रखने संबंधी। इसमें यदि हम देखें, जिले में स्कूल शिक्षा विभाग अंतर्गत कार्यरत, जिसमें कि प्राचार्य हैं, व्याख्याता, प्रधान पाठक, शिक्षक, सहायक शिक्षक, वरिष्ठ अध्यापक, अध्यापक, सहायक अध्यापक, उच्च माध्यमिक शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक, प्राथमिक शिक्षक एवं अन्य समस्त कर्मचारी विधिवत होवे कि अपने पदस्थापना स्थल में ही हैं, अपना मुख्यालय नियत करने के पूर्व से निर्देश हैं। यह संज्ञान में आता है कि अधिकारी कर्मचारी अपने पदस्थापना स्थल में अपना मुख्यालय न रखकर दैनिक आवागमन कर उपस्थित होते हैं, जिससे शाला का शैक्षणिक कार्य या कार्यालयीन कार्य प्रभावित होता है। अतएव आपको निर्देशित किया जाता है कि आप अपने पदस्थापना स्थल में ही नियम अनुसार अपना मुख्यालय रखेंगे तथा मुख्यालय पर ही निवास करेंगे। साथ ही मुख्यालय में निवास करने संबंधी अपना प्रमाणीकरण अपने संकुल एवं आहरण संवितरण अधिकारी विकासखंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय में प्रस्तुत करेंगे। विकासखंड शिक्षा अधिकारी यह सुनिश्चित करेंगे कि सभी प्रमाण पत्र उन्हें प्राप्त हो गए हैं। तदनुसार वे अपने विकासखंड का प्रमाण पत्र दिनांक उनतीस आठ चौबीस को इस कार्यालय में प्रस्तुत करेंगे। शालाओं के निरीक्षण के दौरान यदि कोई कर्मचारी अपने पदस्थापना स्थल स्थित मुख्यालय में नहीं पाया जाता है तो इसे मध्य प्रदेश सिविल सेवा आचरण नियम 1965 के नियम तीन के तहत आचरण नियमों का उल्लंघन करने, विभागीय निर्देशों के तहत काम न करने एवं वरिष्ठ अधिकारियों के आदेशों की अवहेलना करने का दोषी माना जाएगा और उसके विरुद्ध मध्य प्रदेश सिविल सेवा नियम उन्नीस सौ छियासठ में निहित प्रावधानों के तहत एक पक्ष की कार्रवाई की जाएगी। उक्त निर्देशों का कड़ाई से पालन सुनिश्चित किया जाए। इसमें यदि आप देखें तो संबंधित जो प्रमाणीकरण है वो इसमें दिया हुआ है। प्रमाणित किया जाता है संबंधित कर्मचारी का नाम, पदस्थापना संस्था, संकुल, विकासखंड में पदस्थ हूं, मेरा मुख्यालय मेरी पदस्थापना स्थल पर ही है। और समस्त आहरण संवितरण अधिकारी इस बात का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करेंगे कि उनके द्वारा केवल उन्हीं कर्मचारियों का वेतन आहरण किया जाता है जो पदस्थापना स्थल स्थित हेडक्वार्टर में निवास करते हैं। उनके लिए भी अलग से यहाँ पर प्रमाणीकरण दिया हुआ है। कहने का तात्पर्य इस आदेश का यदि हम निचोड़ देखें तो अभी तक क्या होता है, जो भी चाहे हम शिक्षकों की ले लें, इसमें शिक्षक शिक्षक के साथ साथ जो अन्य कार्यालयीन कर्मचारी हैं उनके लिए भी ये निर्देश दिए गए हैं।
शिक्षक जिस स्कूल पर पदस्थ है वहां पर उनका निवास नहीं होता है, वह अन्य जगह से आवागमन करके विद्यालय तक पहुंचते हैं। तो इस आदेश के माध्यम से स्पष्ट किया गया है कि शिक्षकों की, प्राचार्यों की या अन्य कार्यालयीन कर्मचारियों की जहां पर पदस्थापना है वहीं पर उनका मुख्यालय होगा, वहीं पर वह निवास करेंगे और इस आशय का प्रमाणीकरण संबंधित कर्मचारी को देना होगा। और जब संबंधित कर्मचारी ये प्रमाण प्रमाणीकरण देगा उसके बाद ही संकुल प्राचार्य जो आहरण संवितरण अधिकारी हैं वो भी एक प्रमाणीकरण देंगे कि उनके उनके पास समस्त शासकीय कर्मचारियों के जो शिक्षा विभाग में कार्यरत हैं उनके मुख्यालय पर पदस्थापना संबंधी प्रमाणीकरण आ चुके हैं और केवल उन्हीं का वेतन आहरण किया गया है जिनके प्रमाणीकरण यहाँ पर एकत्रित हुए हैं या प्राप्त हुए हैं। यानी कि ये काफी <coughs> सख्त निर्देश कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी जिला छिंदवाड़ा से मुख्यालय पर निवास करने को लेकर दिए गए हैं। हालांकि इस पर कितना अमल होगा ये देखने वाली बात होगी और क्या अन्य जिलों में भी इस तरीके के निर्देश आने वाले समय में देखने को मिलेंगे, क्योंकि अभी अगर हम देखें वर्तमान में तो स्कूल शिक्षा विभाग में काफी ज्यादा सख्ती देखने को मिल रही है। साथ ही ये था आज का महत्वपूर्ण अपडेट। मिलेंगे जल्दी नए अपडेट एवं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मित्रों।